नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहीते चैनल INDIAN MURGI PALAN में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालन भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है murgipalan का और दुनिया की सबसे अच्छी खासी ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। लेकिन murgipalan के इस व्यवसाय से लाखों का मुनाफा कमाने से पहले आज का यह वीडियो देखिए दोस्तों, क्योंकि बरसात का मौसम आने वाला है और इस बरसात को बरसात के मौसम को दोस्तों murgipalan में दोस्तों सबसे बड़ा समस्याओं का मौसम कहा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि बरसात के मौसम में मुर्गियों पर आने वाली बीमारियां दोस्तों वहां पर बढ़ जाती है और ऐसे में दोस्तों मनचाहा लाभ कभी बरसात के मौसम में मुर्गी पालक भाई कमा नहीं सकता है। दोस्तों यह बात आधी सच है दोस्तों, लेकिन आपको अगर मुनाफा पाना है तो बरसात के मौसम में दोस्तों क्यों आती है मुर्गियों पर ज्यादातर बीमारियां, इसका सबसे बड़ा रीजन है दोस्तों मुर्गियों का शेड। आप सोचेंगे दोस्तों मुर्गियां अलग, मुर्गियों का शेड अलग, शेड किस तरह से सबसे बड़ा कारण बन सकता है मुर्गियों पर आने वाली बीमारियों का। और दोस्तों मुर्गियों के शेड का मैनेजमेंट करके भी मुर्गियों पर आने वाली 50 से लेकर 70% तक बीमारियां रोकी जा सकती है दोस्तों। और जो भाई बरसात के इस मौसम में मुर्गियों के फार्म पर आने वाली बीमारियों को रोकने में सफल होगा, सोचिए दोस्तों आने वाले सर्दियों के मौसम में उसके पास मुर्गियां, उसके पास चूजे, उसके पास अंडे हो गए तो दोस्तों सफलता के उस ऊंचाई पर वह होगा कि जहां पर दोस्तों सभी के पास ना मुर्गियां होगी, ना अंडे होगे, ना चूजे होगे। आखिर में जो बरसात में वहां पर टिकेगा दोस्तों वो 100% सर्दियों के मौसम में लाखों की मुनाफा मुनाफा वहां पर वसूली कर सकता है। इसलिए दोस्तों कैसा रखा जाए बरसात में मुर्गियों का शेड। बरसात में मुर्गियों का शेड अगर सही आपने नहीं संजोया तो वहां पर मुर्गियों पर आने वाली बीमारियां बढ़ सकती है। क्या है कनेक्शन दोस्तों बरसात का, मुर्गियों का और मुर्गियों के शेड का, जानने के लिए यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए। आपको भी आपके मुर्गियों के फार्म की बीमारियां जो कि बरसात में पनपती है इन्हें रोकना है तो यह वीडियो दोस्तों 100% आपके लिए बहुत लाभदायक होने वाला है। इसलिए वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए। देखने के बाद इस वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों ज्यादा से ज्यादा मेरे मुर्गी पालक भाइयों के पास यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का भी इस्तेमाल कर सकते हो। रही बात दोस्तों Subscribe करने की, तो वीडियो के दाईं तरफ निचले वाली साइड को दिखने वाला लाल निशान दोस्तों परिचायक है Subscribe का, उसे टच कर लीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन करते हैं तो दोस्तों आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिल सकता है और मिलने वाला वीडियो आपके 100% ज्ञान में बढ़ोतरी भी कर सकता है।
साथ ही में दोस्तों कोई समस्या तकलीफ हो तो कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए, अगले वीडियो के साथ सोल्यूशन दिया जाएगा। उसके लिए Subscribe करके नोटिफिकेशन बिल्कुल जरूर ऑल कर दिए। उसी के साथ दोस्तों मेरे हर किसान भाई बेरोजगार युवा से इतनी ही गुजारिश है कि भाइयों आपके लिए मैंने नया यूट्यूब चैनल डेवलप किया है कि जो आगे चल के आपको बहुत सहायभूत होगा। दोस्तों खेती बाड़ी के बारे में बहुत जानकारी देगा, इसलिए दोस्तों आप इंडियन किसान अट्ठासी यानी I N D I A N सब वहाँ पर स्पेस छोड़ के के I S A N और स्पेस छोड़ के डबल आठ अगर यहाँ टाइप करते हैं यूट्यूब पे और इसको अगर यहाँ पर Subscribe कर लेते दोस्तों तो खेती बाड़ी की बहुत बढ़िया जानकारी आपको मिलते रहेंगे। ऐसा Subscribe करना आपसे पॉसिबल नहीं है तो दोस्तों आप डिस्क्रिप्शन में भी आकर वहां पर इंडियन किसान की जो लिंक दी गई है दोस्तों उसको भी वहां पर टच करके Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल करके ये सबसे बढ़िया जानकारी का लाभ भी उठा सकते हैं। इसलिए दोस्तों आपको अलग से कोई भी खर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों कैसे बरसात के मौसम में मुर्गियों पर शेड बीमारियां ला भी सकता है और रोक भी सकता है, देखिए। तो दोस्तों मुर्गियों के शेड में वैसे तो शाम के लगभग सात से लेकर सुबह के छह से लेकर सात बजे तक मुर्गियां रहती है। ऐसे में दोस्तों दस से लेकर बारह घंटों तक उनका आमना सामना शेड के साथ होता है। लेकिन क्या पता है दोस्तों आपको बरसात के मौसम में क्यों मुर्गियों पर बीमारी ज्यादा आती है, क्या इसमें रोल है शेड का? तो देखिए दोस्तों आपको एक बात तो यहाँ पर माननी होगी कि बरसात के मौसम में ह्यूमिडिटी लेवल बढ़ती है दोस्तों और उसके साथ ही दोस्तों गीलापन बढ़ जाता है। और आप सभी को अगर पता होगा तो जब गीलापन बढ़ता है दोस्तों तब वहां पर जो आने वाले बैक्टीरिया और वायरस बढ़ जाते हैं। इसके कारण वहां पर जो है दोस्तों बीमारियों के जरासीम वहां पर तैयार हो सकते हैं और इसके कारण दोस्तों मुर्गियों पर अनगिनत बीमारियां आ सकती है। लेकिन दोस्तों फिर आपका सवाल होगा कि फिर इसे रोका कैसे जाए। दोस्तों मैंने ही सवाल आपके सामने रखा है, मैं ही इसका आपको जवाब दूंगा। दोस्तों ऐसा तो नहीं है कि आप इसका सोल्यूशन नहीं निकाल सकते। दोस्तों सोल्यूशन तो सौ प्रतिशत निकलेगा। निकालने के लिए आपको क्या करना है, जो अपना शेड है दोस्तों उसके चारों तरफ से अगर जाली है, देखिए दोस्तों मैं आपको गाइडेंस जो दे रहा हूं, आपको यह गाइडेंस अगर आपका शेड पुराना भी हो या नया भी हो तो भी आपके लिए बहुत सहायभूत हो सकता है। इस कारणवश दोस्तों आपको क्या करना है कि चारों साइड से अगर जाली हो पुरानी आपकी तो आपको क्या करना है दोस्तों कि आठ से लेके दस एम एम का जो आपको एक रॉड मिलता है लोहे का, वो आपको क्या करना है राउंड वहां पर जो है रॉड लाना है दोस्तों, और उस पर प्लास्टिक का पर्दा, जो पर्दा रहता है अपना दरवाजे का, उस तरीका प्लास्टिक का पर्दा यूज करके आपको वहां पर रखना है दोस्तों। जब बरसात आएगी दोस्तों आपको उसको खोलना है और पूरा शेड चारों तरफ से पैक करना है, यानी कि एक भी बूंद दोस्तों अंदर बरसात की नहीं आएगी। इससे क्या होगा दोस्तों कि हमारी मुर्गियां आसानी से इस बरसात के मौसम में भी जो गीलापन है उससे वहां पर जो है दोस्तों बच जाएगी। एक तो मुर्गियां गीली नहीं होगी दोस्तों और कुछ भी बूंदें अंदर शेड में नहीं आएंगी दोस्तों, वहां पर गीलापन तैयार होके वहाँ पर जो आने वाली समस्या दोस्तों आप रोक सकते हैं। इसलिए दोस्तों एक भी बूंद बरसात की वहाँ पर अंदर ना आनी चाहिए, आपको करना है। यानी आपको यह सोचना है कि मेरा शेड जितना सूखा रह सके उतना सूखा उसे रखना है, क्योंकि सूखा शेड ही दोस्तों मुर्गियों पर आने वाली बीमारियां लगभग 50 से लेकर 80% तक रोक सकता है। उसके बाद दोस्तों आपको यह भी बात ध्यान रखनी, चलो बाहर से आने वाली जो कुछ बूंदें थी उन्हें तो रोक दिया, लेकिन ऊपरी साइड पर जहां पर दोस्तों आपके सीमेंट, सीमेंट या जो टीन का इस्तेमाल किया है दोस्तों, या ऊपरी छत है दोस्तों, ऊपर से भी पानी की कुछ बूंदें भी ना टपकनी चाहिए दोस्तों, या आपका टीन के वहां पर आपने वहां पर जो इस्तेमाल किया है दोस्तों, तो इन टीन की परतों में से अगर आपको कोई सुराग दिखते हैं तो दोस्तों सुरागों को वहां पर जो है दोस्तों आपको बंद कर बंद करके लेना है। इसलिए आप एमसील का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और निचली साइड पे दोस्तों आपको एक तो पीसीसी कंक्रीट कर लेना है, नहीं होगा तो दोस्तों आपको जो हम खड़क कहते हैं दोस्तों रॉक, उसका इस्तेमाल करना है दोस्तों, जिससे कि क्या हो जाएगा कि गीलापन अपने आप दूर हो जाएगा दोस्तों। और उसके ऊपर दोस्तों अगर आप धान का इस्तेमाल करेंगे, धान का मतलब है कि धान नहीं तो धान का जो काढ़ा निकलता है दोस्तों, यानी कि धान का जो कुटार बोलते हैं या जो एक्स्ट्रा वेस्टेज माल निकलता है दोस्तों, वह आपको यहाँ पर डालना है दोस्तों, वो छिलका वगैरह, तो उससे क्या होगा कि वो पानी को बहुत आसानी से खींच लेता है दोस्तों, यानी कुछ बूंदें आ भी गई तो वो सोख लेगा दोस्तों। उसके साथ मुर्गियाँ अगर वहाँ पर जो है टॉयलेट करती है और गीली अगर ज़्यादा होगी तो उसे सोख लेते हैं, यानी वहाँ पर सूखापन रोकने के लिए हमें जो धान का ऊपर का छिलका है दोस्तों वो मिल जाता है, उसका इस्तेमाल करना है। देखिए दोस्तों जितना सूखापन आपके फार्म में रहेगा दोस्तों उतना आपका फार्म आपके लिए बहुत सहायभूत हो सकता है। उसके साथ ही दोस्तों जो आप ड्रिंकर अंदर इस्तेमाल करते हो दोस्तों, वो ड्रिंकर आप गर्मियों के मौसम में लगभग 90-95% तक भरते होंगे, लेकिन दोस्तों ड्रिंकर की जो वहाँ पर ज़रूरत है वो दोस्तों धूप काल में गर्मियों के मौसम में ज़्यादा रहती है, लेकिन बरसात के मौसम में मुर्गियाँ पानी कम पीती है दोस्तों, इसलिए पानी पीने से ज़्यादा वो वेस्टेज करती है और इसलिए गीलापन वहाँ पर अपने आप बढ़ सकता है और मुर्गियों पर बीमारियाँ आ सकती है। देखिए दोस्तों और एक बात यहाँ पर ध्यान में रखिए कि कुछ ड्रिंकर का पानी नीचे गिर गया, बूंदे कुछ बरसात की आ गई, उसमें अगर उस मुर्गी की टॉयलेट हो गई दोस्तों, बीट ये सब मिक्स होने के बाद अगर कुछ फीड उसमें आ गया दोस्तों, तो अपने आप सोचिए कि यहाँ पर बैक्टीरिया और वायरस तो पनप जाएंगे और इस कारणवश दोस्तों 100% आपके फार्म पर आने वाली बीमारियाँ कम होने की जगह पर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। इसलिए दोस्तों एक लफ्ज़ में अगर आपको जवाब देना है कि कैसे रोकी जाए बरसात के मौसम में मुर्गियों के फार्म पर आने वाली बीमारियां, तो दोस्तों इसका एक ही लफ्ज़ में जवाब है कि मुर्गियों का जो फार्म है उसका शेड जितना सूखा रखोगे दोस्तों उतनी आप बीमारियां दूर रखोगे।
देखिए दोस्तों, ये सभी बातें आप आसानी से कर सकते हो, इसलिए के लिए आपको बहुत ज़्यादा खर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। साथ ही में दोस्तों, ऊपरी साइड पे जैसे हम छत या टीनों का इस्तेमाल जहां पर इस्तेमाल किया है दोस्तों, वहां पर पानी किस तरह से स्लोप के द्वारा बाहर निकल जाए इसका सभी प्रबंध आप कर दीजिए, ताकि दोस्तों कहीं भी पानी का संचयन ना हो सके और पानी की निकासी अच्छे से होने के कारण दोस्तों आपके मुर्गी पालन के फार्म में ना गीलापन बढ़ेगा ना ह्यूमिडिटी बढ़ेंगे। इस कारणवश दोस्तों आप 100% सफलता से दोस्तों मुर्गी पालन का व्यवसाय बरसात में कर सकते हो। साथ ही में दोस्तों यह व्यवसाय बरसात में करते हुए आप देखेंगे दूसरों को समस्या आती होंगी, आने दीजिए, लेकिन आप अगर समस्या का सोल्यूशन निकालोगे और उसके साथ इंक्यूबेटर का इस्तेमाल करोगे तो दोस्तों इसके कारणवश आप सर्दियों के मौसम में बहुत बड़े मुर्गियों का प्रोडक्शन करने में सफल हो जाओगे। यानी आने वाली सर्दियों के मौसम में आप मुनाफा जो कमाएंगे वो बहुत ज़्यादा कमा सकते हो। दोस्तों अगर आपको अलग से गाइडेंस लेना है या दोस्तों आपको इंक्यूबेटर की खरीद करनी है तो दोस्तों 8421826262 नंबर पर कॉल कर दीजिए। आपको हज़ार दो हज़ार का अगर शेड बनाना है दोस्तों तो आपको एक तो एडवाइस भी दिया जाएगा और हमने नया पैकेज लॉन्च किया है जिसमें दोस्तों कि आप बहुत कम रकम में वहां पर आप बड़ा शेड बनाने के लिए एडवाइस भी लग वहां पर ले सकते दोस्तों। इसके लिए हमने मंथली पैकेज बनाया है, आपको यह मंथली पैकेज लेना है तो 8421826262 इस नंबर पर कॉल करके आप तुरंत इस पैकेज पर ले सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जो हम यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने वाले वो लिमिटेड है और बहुत कम लोगों को यहाँ पर जो है दोस्तों मौका दिया जाएगा। अगर आप भाग्यवान बनना चाहते हैं तो तुरंत संपर्क कीजिए 8421826262 इस नंबर पर। तो दोस्तों यह पूरा वीडियो था, कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। पसंद आया होगा तो ज़रूर इसे लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास, बेरोजगार युवकों के पास और मुर्गी पालक भाइयों के पास पहुंचाने के लिए इसे शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat का इस्तेमाल करके सोशल मीडिया पर इस वीडियो की लिंक शेयर कर सकते हो। रही बात Subscribe करने की, तो वीडियो की दाएं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखने वाले लाल निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटे आएंगे, इस घंटे को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दो ताकि आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त uday lad आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन में आपको सदैव मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई एवं मुर्गी पालक भाई का तहे दिल से बहुत बहुत आभार।